हर हर महादेव दोस्तों, मेरे चैनल ASD_tarro में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी अपने जीवन में स्वस्थ होंगे, मंगलमय होंगे। महादेव की कृपा, माता रानी की कृपा आप सब पे बरस रही होगी और आप सब अपने जीवन में सकुशल रहें, मंगलमय रहें। मेरा नाम है दीपा मिश्रा, मैं आपकी एस्ट्रो गाइड और टैरो कार्ड रीडर हूँ। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे जो भी नए वीडियोस आए आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करिए, दूसरों की मदद भी किया करिए, जिससे आपको अगर फ़ायदा मिल रहा है तो दूसरों को भी वीडियो से मदद मिले जिनको कि इसकी ज़रूरत है। भगवान का संदेश सब तक पहुंचना ज़रूरी होता है। दोस्तों, आज की जो मुझे एनर्जी मिल रही है वो ऐसी मिल रही है किसी फीमेल की। मुझे ऐसा लग रहा है जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उनको कोई फीमेल है उनकी ज़िंदगी में जो आतंक मचा के रखी है, और वो कोई भी हो सकती है। अभी तो मुझे नहीं मालूम, मैं अपने कार्ड्स को भगवान को समर्पित करती हूँ, उनसे शक्ति मांगती हूँ कि मुझे उस फीमेल के बारे में बताएँ जिसने आपके जीवन में तहलका मचा के रखा है और जिसने आपके जीवन में बहुत ज़्यादा कठिनाई ला के रखी है। चलिए, जब तक मैं कार्ड्स निकालूंगी आप ओम नमः शिवाय का चैंटिंग करते रहिए, या जो भी आपको मंत्र आता हो उसकी चैंटिंग आप ज़रूर करिए। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, महादेव, महादेव। जय श्री राम, जय। देखिए कार्ड्स आए हैं, हम उन कार्ड्स को सेलेक्ट करेंगे, भगवान से कहेंगे कि हमारे व्यूअर्स के लिए जिनके जीवन में तूफान एक फीमेल ने लाया हुआ है उसमें हमको जानकारी दें, उस औरत के बारे में हमको पूरी तरीके से जानकारी देने की हम आपको कोशिश करेंगे। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। फीमेल के बारे में महादेव बताइए, वो फीमेल जिसने नरक मचा के रखा है।
ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। देखिए पहला कार्ड जो आ रहा है आपको दिख रहा है, eight of swords, eight of pentacles, ace of swords, queen of wands, two of swords, page of pentacles, and of the bottom of the card three of cups, eight of cups, three of wands. चलिए इनको अरेंज करते हैं और देखते हैं महादेव आपको इनके लिए क्या बताना चाह रहे हैं इस वुमन के लिए। देखिए ये जो वुमन है यही वुमन है। इसने आपको पहले तो अपनी बातों में जकड़ा और आप इसकी बातों में आ गई। पहले भी आप इससे धोखा खा चुकी हैं, लेकिन फिर भी इसकी बातों में बार-बार आती हैं और बार-बार धोखा खाती हैं। ऐसा आप क्यों करती हैं पता नहीं, क्योंकि लोग अपनी गलतियों से सीखते हैं। शायद वो इस औरत के अंदर ही ऐसी कैपेबिलिटी है कि यह बातों में अपने लोगों को जल्दी फंसा लेती है और लोग इसकी बातों में आ जाते हैं और ट्रैप्ड हो जाते हैं। इस तरह से पूरी तरह से उसके मोह पाश में आप बंध जाती हैं, बंध गए हैं या बंध गई हैं। और इतनी मीठी मीठी चुपड़ी बातें आपसे करेगी, इमोशनल बातें करेगी, जिससे कि आप इसकी बातों में आ जाते हैं। एक बार ऐसा पहले आपके साथ हुआ, फिर इसने आपको अपनी ज़िंदगी से निकाला, धोखा दिया, अब फिर वापस उसी के पास चले जाए गए और फिर इसने आपके साथ ऐसा ही किया और ऐसा सिलसिला आप अपने जीवन में करते जा रहे हैं। जब एक जगह आपने धोखा खाया तो दोबारा चलिए विश्वास कर भी लिया, पर दोबारा अगर आपने विश्वास किया तो ये आपकी भी गलती है। अगर कोई आपको एक बार धोखा दे, दो बार धोखा दे और तीसरी बार भी धोखा दे रहा है और आप धोखा खा रहे हैं, उसकी बातों में आ रहे हैं, तो ये आपकी भी कहीं ना कहीं गलती है, उसको पहचानिए। ऐसे शख्सों से आप दूर रहिए।
देखिए, वो जो वुमेन है वो हॉट टेम्पर्ड है, बहुत जल्दी नाराज़ हो जाती है, कई बार आपको गालियाँ भी दे चुकी है, आपसे बदसलूकी भी कर चुकी है, लेकिन फिर वही मीठी चुपड़ी बातों में आपको ला देती है और फिर इमोशनली ऐसे आपको किसी का भी सहारा लेके आपको फिर से अपनी बातों में वो ला देती है, जिससे कि आप फिर से उसकी बातों में आ जाते हैं और या आ जाती हैं और धोखा खा जाती हैं। देखिए, पेज ऑफ पेंटिकल्स ये हमको यही बता रहे हैं कि प्रभु आपके साथ हैं, बार-बार आपको बचा रहे हैं कि इस पर्टिकुलर औरत से या शख्स से आप दूर रहिए। आप दूर रहेंगे तो आप मानसिक शांति से जी पाएंगे। ना ऐसे लोग खुद शांति से रह पाते हैं, ना दूसरों को रहने देते हैं। तो अगर आप इस शख्स से दूर रहेंगे, अपना रास्ता अलग चुन लेंगे, तो आप ज़्यादा सुखी रहेंगे, बजाय बार-बार उसके धोखे में आने से। प्रभु का मैसेज आपके साथ ऐसा है, आपके अच्छे कर्म हैं कि आपको बार-बार प्रभु बचा रहे हैं। आप बहुत बड़ा धोखा खा नहीं पा रहे हैं, बेइज्जती ही सिर्फ सह रहे हैं और वो आप अपनी गलती से भी सह रहे हैं। आपको इतना मजबूत होना पड़ेगा कि इस की बातों में आप ना आ पाइए। प्रभु आपको बार-बार चेतावनी दे रहे हैं। देखिए, एट ऑफ पेंटिकल्स का भी यही आ रहा है कि अगर आप अपनी दुनिया में मस्त रहेंगे, अपने बारे में सोचेंगे, उस शख्स के बारे में, उसकी भले ही आपका क्लोज़ रिलेशनशिप क्यों ना हो, कितनी वो आपके क्लोज़ क्यों ना हो, कैसा भी आपका उससे रिलेशनशिप पहले रह चुका हो, लेकिन अगर आप उससे एक बार धोखा खाए हैं, दो बार धोखा खाए हैं, उसने कई बार आपको गालियाँ दी हैं, आपकी बेइज्जती की है, तो अगर आप जीवन में सक्सेस चाहते हैं, मन की शांति चाहते हैं, तो ऐसे शख्स से आप दूर हो जाइए और आप दूर होंगे भी। अब आपका वो समय आ गया है कि प्रभु आपको उससे दूर कर देंगे, क्योंकि आप एक अच्छी सोल हैं। आप देखिएगा कुछ ना कुछ ऐसा होगा आपके जीवन में कि अब, क्योंकि आप नेक बंदे हैं, आपने में बहुत अच्छे कर्म हैं, इतनी बार आपको बचाया है। अब आप ये वीडियो देख रहे हैं, आपको कोई ना कोई शख्स ऐसा मिलेगा जो आपको बताएगा कि नो, बस ये एक लिमिट है, इसके आगे आप नहीं, अब और बर्दाश्त की सीमा ख़त्म, दैट्स इट.
देखिए एस ऑफ सॉर्ड्स भी यही बता रहा है कि उसकी वजह से आपको मेमोरीज प्रॉब्लम हो रही है, आप मेंटली डिस्टर्ब्ड हो रहे हैं बहुत ज़्यादा। आपको प्रॉब्लम, क्या फ़ायदा, क्या फ़ायदा आपको, वो कौन लगती है आपकी, भले क्यों आपकी सगी बहन हो, आपकी सगी ननद हो, आपकी माँ हो, आपकी फ्रेंड हो, बहुत क्लोज आपके रही हो, तो क्या आप उसके बिना जीवन नहीं जी सकते हैं? उसके बिना जी के भी, उसके साथ भी तो आप नहीं जी पा रहे हैं। वो आपका जीना हराम किया हुआ है। जब देखो तब आपकी बेइज्जती, जब उस मतलब वो चाहती है, उसके अंदर इतना डिक्टेटरशिप है कि वो चाहती है जैसा वो कहे आप वही करें। शुरू में तो वो आपको अपनी बातों में पटा लेती है, बाद में वो आपको कठपुतली की तरह यूज़ करने लगती है। और कहीं आपने उसके अगेंस्ट में किसी और से बात कर ली या उसके अगेंस्ट में जो कोई कार्य किया जो उसको नागवार गुजरा, तो वो आपकी भी बेइज्जती करने से नहीं चूकती। ऐसी आप जानते होंगे बहुत अच्छे से कि ऐसी औरत आपके जीवन में है और आप बहुत जल्दी अगर उससे दूर हैं तो समझ लीजिए प्रभु की कृपा ही आपके ऊपर है। आप उससे दोस्ती करने की ना सोचिए, क्योंकि वो औरत दोस्ती करने लायक ही नहीं है। ये मैं आपको एकदम क्लियर बता दूं, आपकी उससे नहीं पटने वाली, ऐसे शख्स की किसी से नहीं बन सकती। ये सिर्फ अपने बारे में ही सोचते हैं, अपनी ही दुनिया इनकी होती है। तो अगर आप सही जीवन जीना चाहते हैं तो ऐसे शख्सों से आप दूर हो जाएंगे। एट ऑफ कप्स भी आपको यही बता रहे हैं कि आप अपनी दूरी बनाए रहिए, मूव ऑन हो जाइए, ऐसे लोगों से मूव ऑन हो जाइए, आपका जीवन स्वर्ग बन जाएगा। देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स भी आपको यही बता रहे हैं, एकदम ध्यान से देख लीजिए। थ्री ऑफ वॉन्ड्स भी आपको यही बता रहे हैं कि आपको भी सेल्फ कॉन्फिडेंस, फ्रीडम, सक्सेस, अपनी हैप्पी चॉइस बनानी पड़ेगी और उस औरत से आपको दूरियां बनानी पड़ेगी, तभी आप अपने जीवन में मानसिक शांति ला सकते हैं। आप मेडिटेशन करिए, आप और किसी चीज़ में मन लगाइए। दुनिया में वही एक औरत आपके जीवन में थोड़ी ना है जो आप मतलब उसको अपना जीवन बना के बैठे हैं। कोई किसी के काम किसी का किसी के बिना नहीं रुकता, ये अपने मन में बात बैठा लीजिए। सबका जीवन चलता है, प्रभु की मर्जी से चलता है। दुख और सुख आप अपनी मर्जी से अपने जीवन में ले आते हैं। इतना कॉन्फिडेंट बनिए कि नहीं, चली गई चली गई, ठीक है, चली गई, क्या हुआ, नहीं थी मेरे लायक, नहीं थी मेरे लायक, वो नहीं कोई और सही, मैंने तो उसको नहीं भगाया, पर उसके लिए अब मैं अपनी जान नहीं दूंगा या दूंगी। देखिए टू ऑफ सॉर्ड्स भी आपको यही बता रहे हैं, आपको दो रास्ते हैं। अब एक अच्छा रास्ता है, एक बुरा रास्ता है। एक रास्ता आपको उसकी तरफ ले जा रहा है, एक रास्ता आपको आपकी उन्नति की तरफ ले जा रहा है। अब ये आपको चुनना है कि आपको कौन सा रास्ता चुनना है। प्रभु आपको मैसेज दे रहे हैं मेरे द्वारा इस वीडियो के माध्यम से कि आप अपना राइट पाथ चुनिए, और मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपना राइट पाथ ही चुनेंगे, क्योंकि आप बहुत अच्छे हैं, आप दिल के बहुत साफ हैं। बस अब आप किसी की भी और ज़िंदगी में धोखा नहीं खाएंगे। पेज ऑफ कप्स ये भी आपको यही बता रहे हैं कि अगर आप उस शख्स से दूर हो जाएंगे तो आपकी ज़िंदगी सुधर जाएगी, संवर जाएगी, आप मेंटली स्ट्रांग हो जाएंगे, अपने काम पर फोकस करके जीवन में उन्नति उन्नति करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय श्री राम, हर हर महादेव।